हम बात करने वाले हैं वीबो की ओल डिवाइस के दराब जो है यूजर मल्टिपल यूजर सटिंग को यूज कैसे कर सकते हैं जैसे कि इसका अगर स्टोटकट हम नाम बोलें तो यह होता है एक तरीके से अगर आप यहां पर देखेंगे तो आपको एक option मिल जाता है आपके phone मे करने के लिए सबसे पहले तो आप settings को open करिए आपको दो तरीकों से ओनर और guest को यूज कर सकती है guest को कैसे create करना है उसके बारे मताएंगे even guys guest mode हमें access कैसे करना है ओभी हम देखेंगे यहां पर आएंगे control center को नीचे करेंगे एक settings यहां पर अलोबो छोटा सा बना हुआ मिलता है इसके अंदर select user आ रहा है जिसमें हमने guest का एक user बनाया हुआ हाला कि इसका नाम हो गए अभी नहीं हमने कुछ भी रखा हुआ इस एक जामपल बनाया था इसको हम setup करेंगे यहां call करना allowed नहीं होता में भी इंटरनेट access नहीं कर सकती किसी को हर्षपोर्ट शेयर नहीं कर सकती इसी बहुत सारी चीज़ें जो आप गेस्ट नहीं कर सकता वह नॉर्मली अगर आपने पहले का जो में user है वह internet access करके guest mode को देता है तो ब्राउज करके YouTube और सब कुछ चला सकता ह लिए जो अपनी हसाब से access नहीं कर सकता इसको लोगे पर क्लिक करेंगे इसके बाद यहां पर नियूजर आ रहा है इसको नियूजर का नाम देंगे अग्जापल में अपना नाम यहां पर लिख हूंगा अगर आप उस user का आप इमेज लगाना चाहें तो इस पर क्लिक करके choose an image पर क्लिक करके यहां से कोई यूजर का नाम देंगे माली जै मैं अपनी ही एक image सलट कर देता हूं और इसको okay पर हम क्लिक करेंगे इसके लिए crop कर सकते हैं इस इमेज को जितना आपको रखना है इसके बाद save to copy करेंगे इसके बाद यहां पर save कर देंगे creating हो रहा है और यह create हो चुका हमारा एक user जिसमें हमें अलाव करने के लिए बोलता है अगर phone calls और एसमें इस उसर को अलाव करना चाहिए तो यहां पर turn on phone calls पर click करके इसको okay करेंगे अब यहां पर delete user है अगर आप चाहिए तो इसको delete भी यहां से कर सकते हैं अब यहां पर switch to owner करना है यहां पर switch to करेंगे तो setup का एक option आएगा setup करेंगे यहां फिर note now कर देंगे setup करने के लिए यहां पर make sure that person is available to take the device and set up to your space तो यहां पर setup पर क्लिक करते हैं तो यह switch हो जाएगा हमारे दूसरे वाले owner के अंदर यहां पर set user आ रहा है इसको नियूजर चाहें तो set कर सकते हैं एज़ा नियूजर पर set करके use now पर click कर देंगे तो हमारा एक condition आजाएगा सब कुछ इसको agreement हो गए रहा है इसको accept कर लेना इसके बार next पर click कर देना अब यहाँ पर wifi condition मांग रहा है wifi चाहें तो set कर सकते हैं एक तरीके से new user जा रहा है ध्यान देना इसमें google accounts भी अलग-अलग बनाए जाते हैं सब कुछ यहाँ पर आएगा अब को new device के साथ screen lock बना सकते हैं, fingerprint होगा अब यहाँ पर use now पर जब click कर देंगे तो इसका एक नया dashboard में देखने को मिलेगा देखो यह नया एक phone मिल चुका है और इसको हम अभी guest board के साथ activate करना है, warranty card भी इसके activate कर सकते हैं, no doubt यहाँ से and जिस तरीके से आप totally इस्तमाल कर सकते हैं इस phone को, अब देखो इसमें भी same चीज़े मिलेंगी, इसमें हम अलग account बना सकते हैं Google का, इसमें अलग अलग चीज़े access कर सकते हैं हमने phone call permission इसको permission दे दी थी BJ वाले को, तो यह क्या है call भी लगा सकता है, और बहुत सारी चीज़ों को आप restrictors में डाल सकते हैं, restrictions means कि, वो नहीं phone लगा रा चाहे ना लगा पाए, नहीं SMS रीड कर पाए यह सारी चीज़े आप खुद ही manage कर सकते हो यह owner quest board settings का भी बढ़िया settings अगर आपको इस्तमाल करना है, इसको तो आसानी से कर सकते हैं, आपके phone में by default होता और कुछ maximum phone में नहीं होता, तो जिन में नहीं होता आप उनके लिए applications उगर हम कोई choose करेंगे, अगर application मिलती है कोई तो third party apps के साथ मैं आपको बता दूँगा कैसे इसे access करना है